Hello everyone, welcome to kitchen tips. आज हम बनाने वाले हैं मुग़ल एम्पायर का सबसे फेमस डिश जिसका नाम है शाही टुकड़ा। ये बहुत फेमस है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में, और वहाँ पे भी कहा जाए तो हैदराबाद का मोस्ट फेमस डिश है शाही टुकड़ा। चलो तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये बनाने के लिए हम लोग लेने वाले हैं वाइट स्लाइस ब्रेड। शाही टुकड़ा बनाने के लिए मैंने लिए हैं चार ब्रेड। इसे हम लोग चारों तरफ से इस तरह से कट कर लेते हैं और उसके किनारे निकाल लेते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि शाही टुकड़ा माइक्रोवेव में और गैस पे कैसे बनाते हैं। मैं एक ही साथ चारों ब्रेड को कट करके उनके साइड्स निकाल ले रही हूँ। आप चाहे तो एक एक करके भी कट कर सकते हैं। इस तरह मैंने ब्रेड के बॉर्डर्स निकाल लिए हैं। पहले हम लोग ब्रेड को माइक्रोवेव में बेक करेंगे। माइक्रोवेव में मैंने ब्लोअर रैक रख दिया है, उसके ऊपर हम लोग ब्रेड्स रख देंगे। हमें इसे 10 मिनट के लिए बेक करना है। हम लोग इसे 190 डिग्री पे बेक करेंगे। पहले हम लोग 5 मिनट तक एक साइड से बेक करेंगे, फिर उसे टर्न कर लेते हैं। 5 मिनट हो चुके हैं, चलो अब इसे टर्न करना स्टार्ट करते हैं। हम एक एक करके सारे ब्रेड को टर्न कर लेते हैं। इससे दोनों साइड से ब्रेड्स अच्छे से बेक होगी। दूसरे साइड से भी ब्रेड को हम लोग 5 मिनट के लिए बेक कर लेते हैं। माइक्रोवेव में ब्रेड बेक होने तक चलो मैं आपको बताती हूँ कि गैस पे ब्रेड को बेक कैसे करना है। मैंने नॉर्मल पैन को गर्म होने के लिए रखा है। वो गर्म होने के बाद हम लोग उसके ऊपर bread slice को रखेंगे। इसे हम लोग एक साइड में बेक कर लेते हैं, फिर इसकी साइड टर्न करेंगे। इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे बेक करना है। दोनों साइड से जब तक ऐसा कलर नहीं आ जाता तब तक हम लोग इसे बेक कर लेते हैं। ये ब्रेड रेडी है। शाही टुकड़ा बनाने के लिए हम लोगों ने लिया है चॉप्ड किशमिश, चॉप्ड पिस्ता, चॉप्ड काजू, चॉप्ड almond और condense milk. आप आपके हिसाब से इसमें और ड्राई फ्रूट्स ऐड ऑन कर सकते हैं या फिर कम भी कर सकते हैं। आप इसके साथ चाहे तो सैफरॉन भी यूज़ कर सकते हैं। सारे ब्रेड को बेक करने के बाद इसे हम लोग इस तरह एक ट्रे में निकाल लेते हैं। हम सारी ब्रेड को एक के बाद एक अरेंज कर लेते हैं। इसे अरेंज करने के बाद हम लोग इसके ऊपर condense milk ऐड करेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि condense milk घर पे कैसे बनाया जाता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। हम लोग एक एक करके सारे ब्रेड के ऊपर condense milk अच्छे से ऐड करेंगे। अगर आपको मीठा कम पसंद है तो condense milk कम भी ऐड कर सकते हैं। Condense milk ऐड करने के बाद हम लोग इसके ऊपर एक एक करके ड्राई फ्रूट्स ऐड करना स्टार्ट कर देते हैं। मैंने सबसे पहले बादाम के टुकड़े ऐड करना स्टार्ट किया है। उसके बाद मैं काजू के टुकड़े ऐड करूँगी। इसके बाद इसके ऊपर मैं पिस्ता के टुकड़े ऐड करूँगी और सबसे आखिर में मैं इसके ऊपर किशमिश के टुकड़े भी ऐड करूँगी। आप चाहे तो इसके ऊपर वॉलनट और केसर भी ऐड कर सकते हैं, उससे फ्लेवर बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा आएगा। सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद मैं इसके ऊपर इलायची पाउडर स्प्रेड करूँगी।
आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन तक रख सकते हैं, क्योंकि हम लोग इसे bread slice से बना रहे हैं तो ऑटोमेटिकली condense milk की वजह से ब्रेड सॉफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। आप इसे ठंडा या गर्म दोनों भी तरीके से सर्व कर सकते हैं। अगर आपको चिल्ड सर्व करना है तो आपको इसे एक दिन तक रेफ्रिजरेटर में रखना पड़ेगा, और अगर आपको इसको हॉट सर्व करना है तो आप इसे मैक्सिमम छः से सात घंटे तक ही सर्व कर सकते हैं। ऐसी और रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.